एलो फ्रेंट्स केसे आप लोग आए मैं आप लोग के लिए 5 MIUI थिम्स लेकर आगे हूँ बहुत सिंपल और मिनमल थिम्स होने वाल हैं इस लिस्ट में अगर आपको क्लिन और मिनमल थिम्स पसंद है तो ये वीडियो है आपके लिए काफी अच्छे थिम्स होने वाले हैं जि यह हमारा फॉर्ष्ट तेम आप देखो देखने को नहीं मिलता सिंपल सी कंट्रूल सेंटर है यहाँ पर बस क्लिक्टोल की कोलर्स चेंज हुए है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है आप देखो तो यहाँ पर जो क्लियर बटन है यह भी चेंज हुआ है और अगर हम जाते है यहाँ पर सेटिंग के अंदर तो आप देखो तो यहाँ पर जो बेग्राउंड है यह भी चेंज हुआ है काफ़े चल लगता है और हम जाते हैं यहाँ पर लॉकस्क्रीन पर तो लॉक शिन आप देखो च्छा लगता तो यह एनिमेशन देखने को मिलता है साथ में साम है टॉम्नल सिनेरी बाई डियान नाइंटीन और इसके साइए 11.6 यह पूतिम स्टोर पर मिल जाएगा जाकर साच करके डाउनलोड कर सकते हो तो अब आता है हमारे सेकंड थीम वीजियो की कुछ इस टाइप की एक डार्क वाल पैपर के साथ आता है आप देखो तो काफी इस टैप के कंट्रोल सेंटर मिल जाता है यहाँ पर य lawyer के color के quantum May जाते हैं साथ में बात करें sound канал के तो आप देखे तो यहाँपर भी चीज़ देखने को मिलता है और अगर हम जाते हैं यहाह पर settings के अंदर तो आप देखो तो कुछ इस टैप का background मिल जाता है तो बात करे lock screen की तो lock screen आप देखो तो कुछ इस टैप का है यहाँ पर काफ़ी अच्छा lock screen मिल जाता है काफ़ी सारे shortcuts और OE8 से यहाँ पर मिल जाते हैं और अगर हम यहाँ पर tap कोते हैं तो यहाँ पर हम OE8 को change कर सकते हैं यहाँ पर एक iOS inspired OE8 भी मिल जाता है तो आपको जो भी OE8 पसंद आता है आप उसे यहाँ पर try क कर सकते हो तो धीम का नाम है राउंड पॉरपल बाड़ी एन और गुडबाई और इसके सब्सक्राइब यहाँ पर मिल जाएगा बात करें थोड़ थीम के तो आप देख सकते हो कुछ इस टैप की एक वाल पैपर के साथ आता है आइकॉन से यहाँ पर ग्रीन कोलर में मिल ज बात करें विएड की तो यहाँ पर एक मिनिमाल होइड मिल जाता है प्रही कॉंट्रोल सेंटर के तो आप देख साथ आताह यहाँ पर वाल पैपर की क्मरर के एकुड्टोल सें साथ में हम ज़ाते हैं यहां पर इहांपर बेग्राओंड चेञ्ज हुआ है और बात करें लॉक स्क्रिन की पररीव यहां पर एक को यहांपर लगता है यहांपर अगारं यहांपर टप करते हैं तो हम widget style को change कर सकते हैं आपको जो भी widget पसंद हो आप उसे select कर सकते हो तो अगर आपको ये theme पसंद आता है तो आप इसे download कर सकते हो theme का नाम है mountain scenery by dnr 19 और इसके साइब 13.5 mb number 4 पर है ये beautiful theme आप देखें तो काफे beautiful wallpaper के साथ आता है icons यहाँ पर कुछ इस type के मिल जाते है pastel color में और जो widget है यहाँ पर आप देखें तो last size में widget है जो के काफे अच्छा लगता है इस wallpaper के साथ देन बात करें control center के तो आप देखें तो यहाँ पर quick toggles green color में मिल जाते हैं और notification पैनल के बाद के तो कुछ इस type का है अगर हम जाते हैं यहाँ पर settings के अंदर तो आप देखें तो यहाँ पर भी जो background है वो change हुआ है तो अगर हम जाते हैं lock screen पे तो lock screen आप देखें तो कुछ इस type के beautiful weird मिल जाता है यहाँ पर lock screen में और इसे भी हम यहाँ पर tap करके change कर सकते हैं बहुत ही beautiful weird मिल जाते हैं इस theme में भी तो theme का नाम है green landscape by dino 19 और इसकी साहिए 11.9 MB लाश्टे में हमारे list में sea wave by dino 19 और इसकी साहिए 24.2 MB home screen के बाद के तो आप देखें तो कुछ इस type की एक wallpaper के साथ आता है जो कि काफी अच्छा लगता है बट यहाँ पर जो icon से आप देख सकते हो wallpaper के वजह से अच्छे से visual नहीं है बट काफी beautiful icons यहाँ पर मिल जाते हैं अगर आप wallpaper को change करते हो तो icons काफी अच्छे लगेंगे then weird की बाद के तो आप देख सकते हो minimal weird मिलता है और अगर हम जाते हैं यहाँ पर control center पर तो आप देख सकते हो कुछ step के control center के साथ आता है translation background यहाँ पर मिल जाता है और notification panel के बाद के तो कुछ step का है और अगर हम जाते हैं यहाँ पर settings के अंदर तो आप देख सकते हो यहाँ पर भी background change हुआ है यहाँ पर स्वाइब करना है और यहाँ पर जो यह चेंज हो जाता है यहाँ पर कुछ इस्टाइब का एक विएड मिल जाता है तो काफी अच्छा लॉक्स्क्रीन है अगर आपको यह पसंद आता है तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हो तो यह दे फाइम युवाई तिमस दिन कर दो